Hello friends welcome to video lecture series on centroid और इस वीडियो लेक्चर में आपको बताऊंगा कि किसी भी सर्कल के Sector का अगर मुझे centroid निकालना हो तो हम कैसे निकाल सकते हैं। अब सर्कल का centroid क्या होता है, यहाँ पर मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ। अगर मेरे पास ऐसा कोई सर्कल है और उसका मैं एक पर्टिकुलर Sector कंसीडर करूँ कुछ इस तरह, सपोज ये ओरिजिन है और यहाँ से मैं दो लाइन अगर ड्रॉ करूँ तो ये जो Sector बन रहा है इसका centroid क्या होगा ये मुझे निकालना है। तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको अच्छा खासा यहाँ पर एनिमेशन के थ्रू दिखाता हूँ डायग्राम। सो देखिएगा ये मेरे पास एक Sector है जिसके centroid को मुझे निकालना है। अगर आप ऑब्जर्व कर रहे होंगे तो ये जो एक्स एक्सिस है ये Sector को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो हमारा एक्स एक्सिस है ये लाइन ऑफ सिमेट्री हो गया, तो इसी पे कहीं ना कहीं हमारा जो अपना ये है centroid वो लाई करेगा, राइट। तो अगर सपोज centroid यहाँ पे लाई करता है तो उसका वाई कोऑर्डिनेट तो जीरो होगा बिकॉज centroid एक्स एक्सिस पे है, और जो अपना ये होगा क्या कहते हैं वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा, तो दोस्तों यहाँ पर अपना वाई कोऑर्डिनेट जीरो हो गया और एक्स कोऑर्डिनेट जो है उसे मैं ले लेता हूँ एक्स बार, ओके। तो अब ये एक्स बार कैसे निकालेंगे, इसके लिए एग्जैक्ट सेम कंस्ट्रक्शन होगा जैसे हमने पहले किया था। अब मैं यहाँ पे अज्यूम करूंगा कि ये जो एंगल है ये सपोज अल्फा है और ये भी एंगल अल्फा है, ठीक है, सेक-, क्योंकि Sector के बीच में से ये लाइन एक्स एक्सिस जा रही है। अच्छा, अगर हमारा Sector कुछ ऐसा होता था तो अगर ऐसा होता था तो हम क्या करते थे, तब दोस्तों हम एक्स एक्सिस ऐसे चूज करते थे और उसको परपेंडिकुलर ये वाई एक्सिस चूज करते थे, समझे। तो ये आपको यहाँ पर समझ में आना चाहिए। तो देखिएगा यहाँ पर अ, मैं कुछ कंस्ट्रक्शंस आपको दिखाता हूँ जैसे हमने सर्कल के केस में किया था। अगर आपने सर्कल वाली वीडियो देखी है तो इसे समझना बहुत ही आसान है, वो एग्जैक्टली वैसा ही है। दोस्तों यहाँ पर हम फिर से, अ, इसे अल्फा ले रहे हैं और इसे अल्फा ले रहे हैं, और यहाँ पर मैं फिर से वही रेडियल जो Sector है वो ड्रॉ कर रहा हूँ, जिसका जो वहाँ पर पे-, पेरीमीटर है Sector जो दिख रहा है आपको वो आर डी थीटा होगा। प्रूफ ऑलरेडी मैं आपको दे चुका हूँ। और इसका centroid अगर ए पे है तो दोस्तों यहाँ पर ये डिस्टेंस मैं एक्स अज्यूम कर रहा हूँ, और यहाँ पर जो ये डिस्टेंस है ये टू आर बाई थ्री होगा और वो आर बाई थ्री होगा। इसका भी प्रूफ हम लोग देख चुके हैं सर्कल के केस में, तो कुछ नया नहीं है, पूरा का पूरा वही है। अब यहाँ पर दोस्तों जो ए है उसका एक्स कोऑर्डिनेट एक्स है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये पूरे Sector का जो centroid है वो एक्स एक्सिस पे होगा, जिसका कोऑर्डिनेट होगा एक्स बार कॉमा जीरो। तो वाई कोऑर्डिनेट जीरो है तो वाई निकालने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर हम एक्स बार वाली फॉर्मूला लगाएंगे जो होता है integration x D A divided by integration D A. क्योंकि दोस्तों हम एक्स वाली फॉर्मूला, अ, यहाँ पर पुट करने वाले हैं, इसलिए मैं ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस एक्स कंसीडर कर रहा हूँ इस centroid ए का। ये किसका centroid है ए? ये ट्रायंगल का centroid है। ये जो पर्टिकुलर मैंने स्ट्रिप लिया है वर्टिकल, अ, सॉरी रेडियल जो स्ट्रिप लिया है इसका वो centroid है कौन, ए। और उस centroid ए का जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो है एक्स। क्या आप एक्स की फॉर्मूला बना सकते हो? बिल्कुल बना सकते हो। कैसे? अगर दोस्तों आप देखोगे अगर ये ओरिजिन ओ है और ये यहाँ पर ये ट्रायंगल कट कर रहा है, सपोज ये पॉइंट बी है, तो ट्रायंगल ओ ए बी में अगर आप कॉस थीटा की फॉर्मूला लगाओगे तो कॉस थीटा क्या होगा, एडजेसेंट यानी ओ बी जिसका लेंथ आप एक्स ले रहे हो, तो एक्स डिवाइडेड बाय हाइपोटेनियस मतलब ये जो टू आर बाई थ्री है, तो two R by three. So therefore x क्या मिला हमें, एक्स मिला two R by three into cos theta. और जैसा कि दोस्तों हमने देखा था प्रीवियस वीडियो में कि जो एरिया है इस ट्रायंगल की डी ए वो क्या होगा? हाफ़ इंटू बेस बेस क्या है? R d theta into height height क्या है इस ट्रायंगल का? जितना रेडियस है, यानी आर सो ये हमारे पास हो गया half r square d theta so दोस्तों, अगर ये दोनों चीज़ों को मैं इसमें सब्सटीट्यूट करूँ तो यहाँ पर मुझे जो है एक्स बार उसका फॉर्मूला मिलेगा इंटीग्रेशन यहाँ पर एक्स की जगह क्या पुट करेंगे? टू आर कॉस थीटा और डी ए की जगह ये पुट करेंगे, ठीक है? So two r divide by three cos theta multiply by one by two r square d theta then divided by integration d A की जगह यहाँ पर one by two r square d theta okay so now यहाँ पर अगर मैं इसे रफ कर देता हूँ पहले। अब दोस्तों हमें इंटीग्रेशन सिंपली सॉल्व करना है और आंसर मिल जाएगा। अब यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि थीटा की लिमिट क्या होगी, क्योंकि ये अल्फ़ा है और ये अल्फ़ा है। आपको वाले में एंटी क्लॉकवाइज जब हम जाते हैं तो नेगेटिव लेते हैं थीटा राइट तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट में दोस्तों इसे हमें माइनस अल्फ़ा लेना होगा। तो माइनस यहाँ पर याद रखिएगा कि अगर हम लोग क्लॉकवाइज कोई भी एंगल मेजर कर रहे हैं तो वो नेगेटिव होता है और एंटी क्लॉकवाइज मेजर कर रहे हैं तो वो पॉजिटिव होता है। तो दोस्तों ये जो अल्फ़ा ऐसे मेजर कर रहे हो, ये माइनस अल्फ़ा कंसीडर किया जाएगा। तो हमें इंटीग्रेट करना है माइनस अल्फ़ा से लेकर अल्फ़ा की तरफ़, ठीक है? सो जो लिमिट है थीटा की, वो होगी माइनस अल्फ़ा, सॉरी, यहाँ पर माइनस अल्फ़ा से लेकर अल्फ़ा की तरफ़, ठीक है? और यहाँ पर भी जो लिमिट होगी वो होगी माइनस अल्फ़ा से लेकर अल्फ़ा की तरफ़। सो अब यहाँ पर जो हमारे पास एक्स बार है वो होगा, क्योंकि हम थीटा के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हैं, रेडियस तो कांस्टेंट है, तो देखिए हाफ़ आर स्क्वायर यहाँ से कैंसिल हो जाएगा और नीचे से भी कैंसिल हो जाएगा, टू आर बाई थ्री ये कॉमन निकल जाएगा। So we have two r by three cos theta का इंटीग्रेशन जो है दोस्तों यहाँ पर वो होगा माइनस, यहाँ पर साइन थीटा और लिमिट लग रही है माइनस अल्फा से अल्फा की तरफ, ठीक है। फिर divided by integration d theta क्या होगा, थीटा विच इज अगेन यहाँ पर लिमिट उसमें जब पुट होगी माइनस, सॉरी यहाँ पर अल्फा से लेकर अल्फा, तो दोस्तों हमें यहाँ पे मिल जाएगा अल्फा पुट करने पे थीटा की जगह अल्फा, माइनस अल्फा पुट करने में माइनस अल्फा, तो alpha minus of minus alpha हो जाएगा टू अल्फा। आप समझ रहे हैं। वैसे दोस्तों आप देखेंगे कि जब हम अल्फा पुट करेंगे साइन थीटा की जगह तो हमें मिलेगा साइन अल्फा, और जब माइनस अल्फा पुट करेंगे तो साइन ऑफ माइनस अल्फा होगा, जो माइनस टाइम साइन अल्फा होता है, यानी हमें मिल जाएगा प्लस साइन अल्फा। आप समझ रहे हैं, मतलब साइन के अंदर अगर माइनस अल्फा पुट करोगे तो it is equal to minus time sine alpha. Okay, तो यहाँ पर पहले अल्फा पुट करेंगे साइन अल्फा, फिर minus sine of minus alpha, तो वो होगा माइनस साइन अल्फा, तो ओवरऑल हो जाएगा sine alpha plus sine alpha. तो इस तरह हमें यहाँ पर जो रिजल्ट मिलेगा एक्स बार का वो क्या होगा दोस्तों, sine alpha plus sine alpha मिलकर हो जाएगा two sine alpha, right. So यहाँ पर हमें मिलेगा टू आर बाय, ये जो दोस्तों हमारा टू है ये टू कैंसिल हो जाएगा और हमें मिलेगा यहाँ पर sine alpha plus sine alpha two sine alpha into ये आर, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ two r, two r sine alpha divided by three into alpha, so three alpha. Okay, so ये फॉर्मूला होगी एक्स बार की, फिर से लिख देता हूं मैं two r sine alpha by Three alpha. This is x coordinate of centroid for sector जो हमने इसमें बनाया हुआ है सर्कल में, ठीक है। तो इसी को मैं अगर एनिमेशन के थ्रू फाइनलाइज करूँ, ओके, तो यहाँ पर दोस्तों ये जो पूरा का पूरा हमने अभी डेरिवेशन किया, अगर इसे हम कुछ इस तरह कंक्लूड करें कि जो हमारा centroid सपोज यहाँ पर है तो उसका जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा वो अभी जो हमने डिराइव किया जो था two r sine alpha by three alpha ये होगा और वाई कोऑर्डिनेट होगा जीरो। ओके, सो दोस्तों ये थे कुछ बेसिक हमने देखे shapes और उनके centroid के प्रूफ को देखा। अब नेक्स्ट वीडियो से हम प्रॉब्लम सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे जिसमें मल्टीपल shapes हमें एक साथ दिए होंगे, मतलब सर्कल, ट्रायंगल, स्क्वायर, रेक्टेंगल, यानी composite शेप दिया गया होगा, इन सबको मिलाकर कोई शेप दिया गया होगा और उसका हमें centroid निकालना होगा। तो कैसे इन्हीं बेसिक फॉर्मूले का यूज करके हम वो कर सकते हैं, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।